अस्सलामुअलैकुम, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों से शेयर करने जा रही हूँ custard sharbat बनाने की रेसिपी, जो कि बहुत ही मज़े का बनता है और ये बहुत ही रिफ़्रेशिंग ड्रिंक है। तो समर्स के लिए और इफ्तार के लिए तो ये बिल्कुल परफेक्ट है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम जेली रेडी करेंगे। तो यहाँ पे हमने ये वाली जेली का इस्तेमाल करना है। इसके अंदर दो पैकेट आते हैं इस तरह से। तो हम बोल में इन दोनों ही पैकेट को डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे हमने इसे मिक्स कर लिया है और यहाँ पे पीछे ना इंस्ट्रक्शन दिए हुए हैं, इसी को हम फॉलो करके जेली प्रिपेयर करेंगे। तो यहाँ पे हमने 500 सौ एमएल पानी लिया है। पानी को अच्छा सा उबाल आने देंगे। यहाँ पे पानी में अच्छा सा उबाल आ रहा है, आप देख सकते हैं। इस टाइम पे हम इसमें ये जेली का मिक्सचर डालेंगे और डालने के बाद बस इसे डिज़ोल्व होने देंगे। तो यहाँ पर इसे ज़्यादा नहीं पकाएंगे, बस इसे डिज़ोल्व होने देना है। तो यहाँ पे ये डिज़ोल्व हो गई है, बस आप देख सकते हैं। अब हम फ्लेम को बंद कर देंगे और तुरंत इसे हम डाल देंगे बोल में जिसमें हमें सेट करना है। तो यहाँ पे हमने बोल में इसे डाल दिया है और अब हम इसे आधे घंटे के लिए फ्रीज़र में रख देंगे। आधे घंटे हमने इसे फ्रीज़र में रखा था और यहाँ पे ये जेली बिल्कुल प्रिपेयर हो गई है। तो अब हम इसे छोटे छोटे पीसेस में कट कर लेंगे और ये बहुत ही मज़े की बनती है। तो यहाँ पे जेली हमने जो है रेडी कर लिया है, आप देख सकते हैं। चलते हैं नेक्स्ट स्टेप पे। यहाँ पे हमने एक टीस्पून लिया है सब्जा सीड। इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई कप जितना पानी। डाल करके इसे 10-15 मिनट के लिए रख देंगे। अब हमने यहाँ पे दो टेबल स्पून लिया है custard powder. इसमें भी एक चौथाई कप के करीब डालेंगे पानी। इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें बिल्कुल भी लम्स वगैरह नहीं होना चाहिए। यहाँ पे हमने इसे मिक्स कर लिया है। अब अब यहाँ पे हमने एक लीटर दूध लिया है, इसमें उबाल आने देंगे। दूध में हमने अच्छा सा उबाल आने दे दिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे चीनी। हमने यहाँ पे आधा कप चीनी ऐड किया है। मीठा आप अपने हिसाब से ज़्यादा कम कर सकते हैं। चीनी को डालने के बाद अब इसमें ऐड करेंगे कस्टर्ड और डालने से पहले एक बार इसे मिक्स कर लेंगे और अब हम इसे डाल देंगे। और इसे डालने के बाद हमें बहुत नहीं पकाना है क्योंकि हम कस्टर्ड मिल्क रेडी कर रहे हैं, तो इसे चार पाँच मिनट के लिए पका लेंगे। यहाँ पे हमने इसे पाँच मिनट तक पकाया है और यहाँ पे ये आप इसकी थिकनेस देख सकते हैं, बिल्कुल परफेक्ट है। बस इस टाइम पे हम फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे हम निकाल लेंगे और इसे पहले हम रूम टेम्परेचर पे आने देंगे, फिर इसे फ्रिज में रख देंगे एक घंटे के लिए। हमने इसे एक घंटे तक फ्रिज में रखा था और यहाँ पे ये बिल्कुल ठंडा हो चुका है। तो अब हम इसमें डाल देंगे ये जेली जिसे हमने पहले प्रिपेयर किया था और अब हम इसमें ऐड कर देंगे सब्जा सीड और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। इसमें ऐड करेंगे कुछ ड्राई फ्रूट्स। तो हम इसमें ऐड कर रहे हैं बारीक कट किया हुआ बादाम, पिस्ता और काजू। तो आपको जितना ड्राई फ्रूट पसंद है उस हिसाब से आप डाल सकते हैं। इसमें ऐड करेंगे बर्फ़। तो बिल्कुल ये चिल्ड रहेगा तो बहुत ही अच्छा लगेगा। तो हम इसमें बर्फ़ ऐड कर देंगे, डाल करके अच्छे से मिक्स करेंगे और लीजिए custard sharbat तैयार है। तो अब हम इसे सर्व कर लेंगे। तो आप लोग भी ज़रूर से इसे ट्राई कीजिएगा, बहुत ही मज़े का बनता है।
और अगर आप इस रेसिपी को ट्राई करते हैं तो अपनी फ़ीडबैक दीजिएगा। अगर आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आई होगी ना तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। और देखिए लास्ट में हमने ऊपर से ये ड्राई फ्रूट्स इसके ऊपर डाल दिया है। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।